कुल्राउस का नियम बताईए यह पेपर में सबसे जादे कोश्चन आता हर साल कोश्चन यह देखा जाए तो कोश्चन बार बार पूछता है कुल्राउस का नियम बताईए दोहर 18 में देखने को मिला सबस्क्राइब कोश्चन लेखने कंडरां पूछता है कुल्राउस का नियम बताईए या या प्रेकल दोस्ट किसे कगते है तो हम लोग क्या करते हैं, कुछ-कुछ याद रखते हैं, कुछ-कुछ भूल लाते हैं, कुछ-कुछ बहुत महत्पूर कोश्चन होता है, जिसको हमको याद करके पेपर में लिखना होता है, तो चलिए आईए हम लोग कुछ महत्पूर प्रस्नों को हम लोग पढ़ते हैं, अनन्त तनुता पर, अनन्त मतलब होता इंफिनिटिव, ऐसे बनता है, अनन्त तनुता पर मोलर चालक्ता इसके धनायन तथा दिडायनों की मोलर चालक्ताओं के योग के बराबर होती है, जैसे यहाँ पली लिया जाए, तो हो गया लेम्डा यम एक बार यम को पलस कर दीजिए सेम सेम उपर आगा इंफिनिटी वह उपर ही है वो इंफिनिटी इसमें भी उपर है मतलब इसको अनंत बोलते है इस बात को अनंत बोलते है एक बार इसको क्या करेंगे पलस लेंगे एक बार क्या करेंगे माइनस लेंगे तो लेमडा इंफिनिट्व एम बराबर x हो गया यह दोसरा y हो गया तो इसको एक बार पलस लेंगे एक बार क्या करेंगे माइनस ले लेंगे तो जिसमें लेमडा इंफिनिट्व प्लस यम प्लस और लेमडा इंफिनिट्व यम माइनस करमसा धनायन और रिडायन की आयनिक चालता होती है जिसमें जो होता है यह धनायन होता है यह क्या होता है रिडायन होता है आयनिक मतलब यह जो आयन होता उपर का जो पलस माइनस इसी को आयनक चालगता है है तीक ना अब इसमें जानते है क्या जो धान आयन आरीड आयन की मूल चालगताओं के योग की बराबर होता है उसी को कुलरावस का नियम करते हैं इसमें एगो पलस एगो माइनस मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है उसी को हम कुल्रावस का नियम कहते हैं तो कुल्रावस का नियम में यह समीकर लिखना इपोर्टेंट होता है अब आते हैं हम लोग साटकी दोस किसे कहते हैं साटकी दोस किसे कहते हैं उदारत देकर समझाईए तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे साटकी दोस के बारे में जानेंगे हम लोग कि साटकी दोस होता क्या है वह दोस जो किष्टल जालक में धनायन तथा रिणायन के समान संख्या में अपनी अस्थान से लुक्त होने के कारण निर्मित रिक्त अस्थानों के कारण होता है साटकी दोस कहलाता है पूरी बातों को यहां हम अस्पष्ट रूप से समझेंगे को कारा है साटकी दोस के बारे में जैसे मान के चली एक सुद्ध जालक है सुद्ध जालक किसे कते जान लेते हैं एको पलस हो, एको माइनस हो, एको फिर पलस हो, एको फिर माइनस हो, अब फिर यहाँ पर माइनस चालू जाते हैं, यहाँ पर फिर पलस हो जाए, फिर यहाँ पर माइनस हो जाए, फिर पलस, फिर यहाँ पर माइनस, मतलब उल्टा चलता रहा है, यहाँ पर माइनस जाते हैं, आपर क्या हो जागा फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर क्या हो माइनस हो सही हो रहा है ना प्लस माइनस प्लस माइनस फिर यहां प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस एक और कर लेते हैं आप राने देते हैं इतने हैं संक्या गिन लेते हैं पलस वाला जादे है कि कम है एक दो तीन चार पांच हो इसे तरह इसमें भी हो एक दो तीन चार पांच है मतलब कहा हो दोसी यह सुद्ध जालक हो गया हमारा जालक किसे कहते हैं यह जान लेते हैं है जो गोलका है जिसमें धन पलस होता है आरीन माइनस होता है इसको जालक बोलते हैं यह क्या करता है अपने यहां से रिकत हटा लेता है मतलब इस्मेंस गयायव हो जाता है जैसे मान कि जलुए सुद्ध जालक है पलस माइनस Ahi यह जो उजरका उजरका होता है यह जो पार्ट यह दिख रहा है जो खाली है इसको बोलते अंत्राकासी ठीक है यह सुद्ध जालक हो गया आप दोस जालक में देख लेते हैं क्या होता है जैसे मान के चुले यह सजी इक्वल है लेकिन आपर देखो यहाँ पुलस फिर माइनस माइनस दू जगह हो गया तो यह अपना रिकता स्थान दे दिया यहाँ पर भी रिकता स्थान दे दिया मतलब दीरे-दीरे क्या होता है, वहां से खतम हो जाता है, खतम होके यहां पर खाली हो गया, यहां पर भी खाली हो गया, इस खाली होली बात को ही बोलते हैं साटकी दोस, मतलब जो अपना अस्थान को रिक्त कर दे, मतलब मान के चलो, दस लड़के हेलाईन में, दस लई का हे competitors that's big not A.C. को बोलते हैं पेपर में सबसे जादे आता ऑँ रिकटा किसे करते है रिकगडिक तो पेपर में आता है तो इसी को बोलते हैं कि यहां तक समझें सबको आया होगा का तुम को समझे wa nai eka तीक आ गया चलो ठीक और तुम्हें पें एक का देखो अध्यान से ध्यान से देखो वह जो कृस्टल जालक है जो है ना घोल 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 जीतने के समान संख्या तैक है तेना है उतान ही है समान संख्या मे stripped होने कारण night इस समान संख्या से अपने अस्थानों से मतलब अमेन से लुप्त हो जा रहा है धेख़ू यहां पलस पलस तैंस अगर माईनस ता स्कावलाता है इसे रिख्तिकाद्थ भी कते हैं जैसे मान के चलो यह पर यहन ईंवे सी अंव हो गया यहन पर पुलस हो था है इसको अपको हो गया आप लोगा स्पश्ट रूस में बनाइए तो पौलस भी बराबर होना चाहिए मैनस हो मैनस हो बराबर हो यह दोस वाला रिक्तिका अप डीया पिर बोले ढेल को लाइब कर दो दूँग होती है इसमें इसमें के गाइब किनू जाण मतलनल रिक्तिका हो गया अब आते हैं फ्रैकल दोस किसे कहते हैं फ्रैकल दोस किस्टल जालक में से किसी आयन द्वारा अपना जालक बिंदू छेत्र छोड़कर अंत्राकासी अस्थान करने के कारण उत्पन हुआ दोस फ्रैकल दोस कहलाता है इसे अंत्राकासी दोस भी कहते हैं तो यहां पर हम लोग समझते हैं फ्रस्ड किसे कहते हैं फ्रस्ड धोस्ट अब इसमें क्या होता है जैसे सुद्धजालक बना लेते हैं एक सुद्धजालक हो गया एक प्लस, एक माइनस, एक क्या हुआ प्लस, एक हो गया माइनस, एक फिर प्लस ले लेते हैं, फिर यहापर माइनस, फिर प्लस, फिर एको माइनस, फिर एको प्लस, फिर एको माइनस, फिर एको प्लस, माइनस, फिर प्लस तो फ्रेकल दोस उसे कहते हैं ये सब जालक हो गया ये जालक क्या हुए यहां सकूद कर यहां चलाया ये जालक को यहां सकूद कर यहां चलाया इसी को फ्रेकल दोस बोलते है मतलब जालक से छोड़ के है उजरका वाले में जो है क्रिस्टल जालक में से किसी आयन द्वारा अपना जालक बिंदू छेतर छोड़ कर मतलब इसमें ecta क्या हो ग argent-g और जाब आज और अंत्राकासी में चला जाए आग अ अच्या अच्या अंत्राकासी में चला जाए लाइक रहें झाल झाल